हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त डी के गुप्ता। मैं आप सभी का excel LEADER की इस नई वीडियो सीरीज में स्वागत करता हूं। इस वीडियो सीरीज का नाम है excel formulas. इस सीरीज के हर वीडियो में हम किसी पर्टिकुलर FORMULA के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, जैसे उसका नाम, उस फार्मूले का ग्रुप कौन सा है और एम एस ऑफिस के किस वर्जन से ये अवेलेबल है, उसका डिस्क्रिप्शन, उसका यूज, उसका सिंटैक्स क्या होता है, उसको यूज करने के लिए कितने और क्या-क्या आर्गुमेंट्स की ज़रूरत होती है, और जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो है प्रैक्टिस एग्जांपल्स के द्वारा उस FORMULA को यूज करना और उस FORMULA को, उसकी FUNCTIONALITY और यूटिलिटी को अच्छे से समझना। दोस्तों, हमारा FORMULA ऑफ द डे है dollar, D O double L A R, dollar. तो अपना डिस्कशन शुरू करते हैं dollar के लिए। नेम ऑफ द FORMULA है हमारा dollar, टेक्स्ट ग्रुप का पार्ट है, एम एस ऑफिस के ये सभी वर्जन्स में अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन या यूज की बात करें तो ये नंबर को, फॉर्मेट को चेंज कर देता है और dollar या करेंसी सिंबल्स के साथ शो कर देता है। और डाटा का फॉर्मेट कैसा कर देता है, जो उस स्टेट के या कंट्री के अकॉर्डिंग, रीजन के अकॉर्डिंग होना चाहिए। ठीक है, सिंटैक्स ऑफ FORMULA है हमारा dollar, नंबर कंपलसरी आर्गुमेंट और डेसिमल ये हमारा ऑप्शनल आर्गुमेंट है। दो आर्गुमेंट रिक्वायर्ड है, नंबर और डेसिमल्स। डेसिमल हमारा यहाँ पर ऑप्शनल आर्गुमेंट है। ठीक है, यूज करके देखते हैं हम लोग। कन्वर्ट से number to text using currency format, currency format को यूज कर देता है। नंबर जो हमारा कंपलसरी रिक्वायरमेंट है, नंबर हम डायरेक्ट इनपुट मेथड के थ्रू या सेल रेफरेंसिंग के थ्रू भी लिख सकते हैं। डेसिमल्स के कितने सिंबल्स हमें डिजिट के बाद चाहिए, ठीक है, अगर हम लोग कुछ नहीं यूज करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली टू मान लेता है, और अगर हम लोग टू या उससे ज़्यादा चाहिए या हम लोग कोई वन डिफाइन करते हैं तो ये उसके अकॉर्डिंग यूज कर सकता है। कुछ प्रैक्टिस एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको और समझने की कोशिश करते हैं कि हाउ इट वर्क्स। सपोज यहाँ पर मैं डायरेक्ट इनपुट मेथड के थ्रू dollar लिख रहा हूँ, वन लाख dollar है, ठीक है, और एक डेसिमल मैंने यूज कर दिया टू। तो देखिए, क्योंकि अभी मैंने सिस्टम का जो रीजन है वो कौन सा सेट किया हुआ, यूके के हिसाब से सेट किया हुआ, यूनाइटेड किंगडम। तो इसने हम लोगों को पाउंड वाली फिगर्स इस तरीके से प्रेजेंट कर दी। सिंबल ऑटोमेटिकली कौन सा आया है, पाउंड। अगर मैं सिस्टम को यूनाइटेड स्टेट्स के रीजन में डाल दूंगा तो ये हम लोगों को dollar सिंबल शो करने लगेगा, और अगर इंडियन रीजन यूज करेंगे तो हम लोगों को ये रुपीज वाला सिंबल शो करने लगेगा।
यहाँ पर मैं कोई डेसिमल्स नहीं बता रहा हूँ, बट जैसे मैंने बताया कि अगर हम लोग कोई डेसिमल्स नहीं बताते हैं तो सिस्टम ऑटोमेटिकली टू को डिफ़ॉल्ट मान लेता है और वो उस हिसाब से डाटा को प्रेजेंट कर देता है। ठीक है, इसको मैं ड्रैग कर दे रहा हूँ जिससे कि बाकी सब पे भी मेरा फार्मूला यूज हो जाएगा। यूके और यूएस में मिलियंस में फिगर्स दिखाई जाती हैं, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जब हम लोगों के फिगर्स है तो ये वन मिलियन इस तरीके से शो हो रहा है। ठीक है, यहाँ फाइव मिलियन शो हो रहा है। यहाँ पर मीन्स फिगर्स मिलियंस में और ट्रिलियंस में इस हिसाब से शो हो जाएंगे। ठीक है, अब मुझे रीजन चेंज करके देखना है कि रीजन मैं चेंज कर देता हूँ, क्योंकि अभी हम लोगों ने क्या बात कर रहे हैं कि ये रीजन हमारा कौन सा है, यूनाइटेड किंगडम्स। अगर मैं रीजन चेंज करना चाहूँ तो मैं रीजन चेंज कर रहा हूँ और यहाँ पर रीजन मैंने चेंज कर दिया यूनाइटेड स्टेट्स, यूनाइटेड स्टेट्स। ठीक है, देखिए मेरी फिगर्स अपनी आप यहाँ पर जो करेंसी सिंबल था आप देख रहे हैं वो dollar का आ चुका है। करेंसी सिंबल कौन सा हो चुका है, dollar का। अगर मुझे यूएस रिपोर्ट भेजनी है तो मैं फिगर्स को इस तरीके से चेंज कर सकता हूँ। अगर मुझे यूके रिपोर्ट भेजनी है अपनी कोई तो मैं उस डाटा को यूके रीजन के हिसाब से प्रेजेंट कर सकता हूँ। और अगर बाई चांस मुझे रिपोर्ट इंडिया के हिसाब से प्रेजेंट करनी है, देखिए इंडिया के लिए मैं बार बार कह रहा हूँ, अच्छे से समझ लीजिएगा कि यहाँ पर फिगर्स देखिए मिलियंस में है, यहाँ पर फिगर अभी मिलियंस में है। ठीक है, खासतौर से ये वन मिलियन और ये फाइव मिलियन। ठीक है, अब मैं रीजन चेंज कर रहा हूँ दोबारा से, और रीजन कौन सा कर रहा हूँ मैं अब, रीजन मैंने चेंज कर दिया सिस्टम का रीजन कौन सा हो गया, सपोज इंडिया कर देते हैं वो हम लोग, इंडिया, इंग्लिश भी इंडिया वाली कर ली हम लोगों ने, सेट कर लिया। अब देखिए मेरा सिस्टम क्या हो गया, ये रुपी सिंबल अपने आप आ गया और देखिए ये फाइव लाख की फिगर तैयार हो गई या ये टेन लाख की फिगर तैयार हो गई। जबकि जब हम लोगों ने यूएस या यूके के हिसाब से किया हुआ होता तो वो सिस्टम क्या दिखा रहा था, मिलियंस में फिगर को शो कर रहा था। अब यहाँ पर टेन लैक्स या फिफ्टी लैक्स शो कर रहा है। तो इस तरीके से हम लोग अपने रिपोर्ट को, डाटा को जहाँ भी जिस स्टेट में या वर्ल्ड के जिस भी रीजन में भेजना है उसके हिसाब से अपनी रिपोर्ट को, डाटा को प्रेजेंट करा सकते हैं। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट FORMULA है हमारे लिए dollar. और उसका बेनिफिट क्या है कि जो भी अमाउंट्स है हम उसको किस सिंबल्स के साथ किस फॉर्मेट में शो करना है वो उस तरीके से यूटिलाइज किया जा सकता है। तो ये था हमारा formula of the day dollar.
आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और जल्द ही मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।